अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो क्या हाल है आप सब लोगों के? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, बहुत मज़े में होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार सी strawberry ice cream की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार घर में बनकर ये तैयार हो जाती है और घर में आप फ्रेश स्ट्रॉबेरी की मज़ेदार हाइजेनिक तरीके से आप strawberry ice cream बनाएं और गर्मियों में एंजॉय करें। तो आप अपने हाथों से अपने बच्चों को बना कर दें तो इंशाल्लाह बच्चों को सबको बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस करें, नोटिफिकेशन ऑन करें। इससे जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी तो वो सबसे पहले आपको मिलेगी। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ मेरे पास 350 ग्राम स्ट्रॉबेरीज हैं और मैंने इसको धो के और ड्राई कर लिया था, अच्छी तरीके से छन्नी में रख दिया था। और उसके बाद अब हम इसको ऊपर का इसका जो हिस्सा है इसको कट कर लेंगे और इसको स्लाइस थोड़े मोटे मोटे बस कट करना है, बहुत बारीक स्लाइस करने की ज़रूरत नहीं है। और इसको काट के और बग़ैर पानी डाले हमने इसको ग्राइंड करना है। और इसको आप चाहें तो थोड़ा चंक्स में भी रहने दे सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल फ़ाइन प्योरी इसकी बना रही हूँ। अगर आपको चंक्स मुंह में आते हुए अच्छे लगे तो आप थोड़ा मोटा मोटा इसको पीस लिएगा। कि देखिए ये बन गई है। अब इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करिएगा वरना इसमें क्रिस्टल्स बन जाते हैं। बग़ैर पानी के ही आपने इसको ग्राइंड करना है। आगे के प्रोसेस पे चलते हैं। यहाँ मेरे पास दो कप व्हिपिंग क्रीम है जो केक में यूज़ होती है और इसको मैंने बिल्कुल ठंडा यूज़ किया है। हाफ़ कप दूध है और मेजरिंग कप से मैंने लिया है। और ये रेड फूड कलर मेरे पास पाउडर वाला था, मैंने हाफ़ टी स्पून लेकर उसको पानी में डिज़ोल्व करके रख लिया है। और ये स्ट्रॉबेरी एसेंस है मेरे पास, स्ट्रॉबेरी एसेंस ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। ये कंडेंस मिल्क हम एक कैन यूज़ करेंगे पूरा। और ये प्योरी है। अब हम इसको बीट करेंगे। ये बहुत ठंडी ही आपने लेनी है और इसके लिए हमें बहुत स्टिफ पीक्स हमें नहीं चाहिए, सॉफ्ट पीक्स ही रखिएगा। स्टिफ पीक्स अगर रखेंगे तो फिर ice cream जो है वो हार्ड हो जाएगी। ये देखिए सॉफ्ट है अभी। और अब इसके अंदर मैं कंडेंस मिल्क भी ऐड कर दूँगी। और अगर आप चीनी कम पसंद करते हो तो आप कम ये ऐड कर सकते हैं कंडेंस मिल्क, मगर ये परफेक्ट मेजरमेंट थी जो मैंने आपको बताई है। ना मीठा ज़्यादा होता है ना कम होता है, बिल्कुल ठीक रहता है। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और ये प्योरी जो है ये भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। और प्योरी डालने के बाद इसका कलर थोड़ा सा मुझे ना लाइट लग रहा है तो इसमें हम कलर भी ऐड करेंगे। तो अभी हम इसको पहले मिक्स करके देखते हैं अच्छी तरीके से।
अगर आप नहीं डालना चाहते इसमें कोई कलर वगैरह तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा बाज़ार जैसा कलर थोड़ा डार्क चाहिए था तो इसलिए मैं इसमें कलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप नहीं चाहते तो बग़ैर कलर के भी ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हाफ़ कप इसमें मिल्क ऐड कर देंगे और ये स्ट्रॉबेरी एसेंस भी मैं ऐड कर रही हूँ। और ये भी अगर आपके पास नहीं हो तो आप ना ऐड करें, कोई ज़रूरी नहीं है। स्ट्रॉबेरी की अपनी भी अच्छी खुशबू आती है, लेकिन अगर डालेंगे तो बिल्कुल बाज़ार जैसा इसका रिज़ल्ट आएगा। बाज़ार वाले यूज़ करते हैं इसमें स्ट्रॉबेरी एसेंस। और ये कलर भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा कलर मुझे लाइट लग रहा है तो मैं इसमें कलर भी ऐड करूँगी और थोड़ा थोड़ा ऐड करूँगी, बहुत ज़्यादा एकदम से नहीं डालेंगे। तो अगर आपके पास लिक्विड कलर हो तो आप दो तीन ड्रॉप्स डाल के और अपने हिसाब से जितना आपको कलर तेज़ कम चाहिए आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा डाल के चेक कर रही हूँ बीट करके, तो जितना मुझे ठीक लगेगा फिर मैं बाकी और मज़ीद ऐड नहीं करूँगी। ये देखें क्रीम कितनी लिक्विडी है इस वक्त, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बहुत थिक स्टिफ पीक्स जो हैं आपने इसके नहीं बनाने, वरना फिर क्रीम ice cream जो है आपकी बहुत हार्ड हो जाएगी। तो इसी तरह से लिक्विड ही होना चाहिए। ये देखें ये इस तरह का होना चाहिए, स्मूथ सा एक बैटर हमने इसका बना लिया है, ना बहुत पतला है और ना बहुत आपने इसका थिक जो है ना क्रीम को आपने फेंट के करना है। तो ये देखें इस तरह का है। अब इसके प्लेट हम निकाल लेंगे और स्पैचुला से अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे ताकि कोई नीचे अगर वाइट क्रीम हो तो वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो ये अच्छी तरीके से आप इस तरह से इसको मिक्स कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये इस तरह का होना चाहिए, ना बहुत पतला है ना बहुत गाढ़ा है, इस तरह का रखिएगा। और एक एयर टाइट बॉक्स आप ले लीजिएगा और उसके अंदर ये सारा हम पोर कर देंगे। ये देखिए आप देख रहे हैं इस तरह से होना चाहिए। और ये सारा इसके अंदर ऐड करके और ये इसको इक्वल कर लेंगे सब तरफ से।
और ये क्लिंग रैप जो होती है, प्लास्टिक शीट्स जो जो हम लोग बेकिंग में यूज़ करते हैं, तो ये इस तरह से आप इस तरह इस पर लगा लें और इसके साथ चिपका के, ताकि इसमें क्रिस्टल्स नहीं बने। और इस तरह करके आप सेट कर लें इसको अच्छी तरीके से और उसके बाद इसको कवर करके और ओवरनाइट के लिए मैं रख दूँगी। ये देखिए नेक्स्ट डे है और मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ। ये बहुत अच्छी जम गई है। ये देखिए कितनी परफेक्ट जमी है और बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आया था। मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। और ये साथ मैंने पानी भी रख लिया कटोरी के अंदर, एक कटोरी में आप रख लीजिएगा, ये टैप वाटर है तो आप ये रखेंगे और इसके अंदर आप ये स्कूप जो है आप डिप करके और निकालेंगे जब ice cream, तो बहुत अच्छे तरीके से इसके स्कूप्स निकल कर आएंगे। तो आप इस तरह से डिप करते जाएं और इस तरह से इसको निकालें। ये देखें बहुत अच्छा इसका टेक्सचर और बहुत क्रीमी, बहुत अच्छी ice cream बनकर हमारी रेडी हो गई थी। तो मैं इस तरह से सारे निकाल के और फिर आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। ये देखिए ये इसकी फ़ाइनल लुक है और बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ice cream घर में बनकर रेडी हो गई है। तो आप लोग स्ट्रॉबेरी का सीज़न है और बहुत कम टाइम के लिए स्ट्रॉबेरीज आती हैं, तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा और स्ट्रॉबेरी के सीज़न को एंजॉय करें और ice cream बनाएं, अपने बच्चों को दें और ख़ुद भी इंजॉय करें। अगर recipe आप लोगों को पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस करें, नोटिफिकेशन ऑन करें। इससे जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो वो सबसे पहले आपको मिलेगी। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों ने ice cream बनाई तो आपकी ice cream कैसी बनी। मुझे दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी एक नई और ज़बरदस्त सी recipe के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।